Hello my dear students, welcome to the third lecture of functions. बेटा आज की क्लास आप सब लोगों के लिए सबसे ज़्यादा यूजफुल होने वाली है। रीज़न बीइंग आज हम प्रैक्टिकली ग्राफिकली देख, देखेंगे कि किसी सेट का इमेज कैसे निकाला जाता है और किसी सेट का इनवर्स इमेज कैसे निकाला जाता है। और जिस तरह से आज आप सब्जेक्ट को अप्रोच करेंगे वो आपका इंटरेस्ट कई गुना बढ़ा देगा सब्जेक्ट में। और इस तरह से बच्चे नहीं करते हैं, वो जब क्लास आगे बढ़ेगी तो आपको पता लगेगा। सेकेंडली इस क्लास के सेकंड हाफ में will be doing composition of functions. और एग्जाम में भी आप लोगों ने नोटिस किया होगा कई बार अगर क्वेश्चन आता है कॉम्पोजिशन बेस्ड तो आप नहीं उसको टच नहीं कर पाते या आगे प्रोसीड नहीं कर पाते। रीजन बीइंग आपको इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स कॉम्पोजिशन के नहीं पता है, वो सब कुछ आज करेंगे। आइए चलते हैं आगे। इमेज एंड इनवर्स इमेज। बेटा पहला क्वेश्चन क्लास का ये होने वाला है, f x equal to x square. लेकिन मैं पहले आपको इन जनरल समझा दूं कि इमेज और इनवर्स इमेज ग्राफिकली कैसे देखना है। देखो मेरे बेटा बहुत ध्यान से देखिएगा। मान लीजिए कोई फंक्शन ऐसे बना हुआ है, एफ ये बना हुआ है, और आपको उसके इंटरवल ए बी का इमेज चाहिए। इमेज ध्यान से सुनिएगा, इमेज चाहिए तो क्या करना है, पहले जो ए बी है वो उसका आप देख लीजिए हाइट क्या क्या बन रही है ग्राफ के ऊपर, वो बनाते हैं पहले। देखो बेटा ये एफ ए हो गया हाइट, ये एफ बी हो गया। आप इसकी परछाई ले लीजिए, प्रोजेक्शन परछाई समझते हो ना? हाँ जी सही सुना आपने, बिल्कुल सही सुना। बेटा ये जो चीज निकल के आएगी, ये जो चीज निकल के आएगी ये, यस बच्चों को प्रैक्टिकली यही देखना है। सर वो ओपन इंटरवल होगा, क्लोज इंटरवल होगा, बहुत सारे एग्जाम्पल करा रहा हूँ, सब क्लियर हो जाएगा। बट ये याद रखिए इमेज के लिए आपको कॉरस्पॉन्डिंग परछाई लेनी है। अच्छा इसी तरीके से इनवर्स इमेज कैसे देखोगे? इनवर्स इमेज सबसेट का सबसेट के ऊपर बात हो रही है, प्लीज ध्यान रखिएगा। किसी सबसेट का इनवर्स इमेज कैसे देखा जाएगा? मान लीजिए थोड़ी देर के लिए मान लीजिए कि ये ये फंक्शन एफ है और आपको यहाँ ये दिया है भाई टू थ्री का इनवर्स इमेज निकालिए, आज निकालेंगे तो बेटा वापस ग्राफ पे जाइए एंड कॉरस्पॉन्डिंग, यस कॉरस्पॉन्डिंग यहाँ जो कुछ भी बन रहा है मैं लिख भी देता हूँ, यहाँ जो कुछ भी बन रहा है ये इसका इनवर्स इमेज है। Idea should be very very clear to all of you, ठीक है। प्लीज ध्यान में रखिएगा, inverse image of a subset निकालने के लिए वन वन ऑन टू की जरूरत नहीं है। मैंने पहले लेक्चर में भी बहुत बताया था, अभी भी बता रहा हूँ। तो ये इमेज ऐसे निकलेगा, इनवर्स इमेज ऐसे निकलेगा। अब सीधा जरा इस फेमस फंक्शन पे चलते हैं, that f from R to R given by f x equal x square. बहुत एक्सरसाइज करनी है आपको हमारे साथ और हमें आपके साथ, तो प्लीज भागिए नहीं। F x equal to x square कैसे बनता है, आ जाओ देखो मेरे बेटा, ये एक्स स्क्वायर का ग्राफ है। अच्छा जी, आपको इमेज निकालना है क्लोज इंटरवल जीरो वन का, यानी डोमेन में जीरो वन रखिए, क्लोज इंटरवल जीरो वन ये रखा आपने बेटे, ये जीरो है और आप सबको दिख रहा है ये वन है, इसका इमेज निकालना है। तो जाओ ग्राफ के ऊपर क्या आएगा, वेल जीरो के लिए तो जीरो और इसके लिए तो आप सबको दिख रहा है, हाँ जी सबको दिख रहा है अच्छे से, दिखना भी चाहिए कि ये, ये जो पोर्शन है ये, ये इमेज है। तो this should be very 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 clear to all of you. अब आते हैं सेकंड वाले पे। हाँ जी, मैं बार बार ग्राफ रब करूंगा, कोई इशू नहीं है उसमें, बनाना तो है ही भाई, जब तक आपको क्लियर नहीं होगा तब तक काम कैसे चलेगा। देखो मेरे बेटा, इमेज निकालना है इंटरवल माइनस वन वन का, minus one is somewhere here, one is somewhere here. इसका इमेज निकालना है, ग्राफ पे चलिए, ग्राफ पे चलिए और कॉरस्पॉन्डिंग परछाई या प्रोजेक्शन जो बन रहा है, ओहो तो सेम आ रहा है, सही सुना बेटा आपने, सच में सेम आ रहा है, यही चीज तो आएगी और आएगा क्या। तो this should be clear. Third, पूरी रियल लाइन का इमेज क्या आएगा, पूरी की पूरी रियल लाइन का इमेज क्या आएगा, साथ रहिए, बार बार बनाया जा रहा है, बच्चों की तरह समझाया जा रहा है। हाँ जी, मतलब एक तरह से ये समझ लो आप सबको, अ, रेंज निकालना है, रेंज, यस। तो मेरे बेटा ये माइनस इन्फिनिटी इन्फिनिटी पूरा का पूरा आ रहा है, ये you know graph corresponding क्या बनेगा, तो ये यहाँ के पॉइंट्स को ग्राफ पे लेके जाएंगे कॉरस्पॉन्डिंग इमेज, यहाँ के पॉइंट्स को ग्राफ पे लेके जाएंगे कॉरस्पॉन्डिंग इमेज। मैं अपना ग्राफ नहीं खराब करूंगा यहाँ, आप सबको क्लियर होना, हो जाना चाहिए कि बेटा ये चीज आएगी पूरी की पूरी। यस, नेगेटिव वाला पोर्शन तो आएगा नहीं, लेकिन ये चीज आएगी आएगी। तो this is zero to infinity, दिख भी रहा होगा आप लोगों को। Yes yes, thank you very much, this should be clear. खूब अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए, अभी समय है अपने आप को संवारने का, बनाने का। I hope पहले तीनों चीजें क्लियर हो गई। तो इमेज के लिए क्या करना है हम लोगों को, उसके एक्स एक्सिस पे पॉइंट्स लीजिए, उसके कोरस्पॉन्डिंग ग्राफ में देखिए क्या बन रहा है और प्रोजेक्शन ले लीजिए या परछाई ले लीजिए। हाँ जी, सही सुना आप लोगों ने। तो this should be very very clear. अब आते हैं इनवर्स इमेज पे। हाँ जी, what is inverse image of this, this, this. भाई मैं दस सेकंड फिर से लगाना चाहूंगा आप सबके लिए, सही सुना आप लोगों ने, मैं बिल्कुल भी नहीं चाहता कि किसी भी तरह का फेलियर हो। Yes, what is image of a set, उसमें तो कुछ भी नहीं करना था, खाली सिंपली एफ ए लेना था, where A belongs to A. लेकिन कोई बच्चा, और उन्हीं बच्चों में आप भी हैं, अगर कोई स्टूडेंट ये कहता है कि एफ इनवर्स बी में ये लिख दें सर, बेटा ये, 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 ये बहुत बड़ी गलती है, ये डेफिनेशन बिल्कुल इनकरेक्ट है। सर क्यों इनकरेक्ट है भैया मुझे नहीं पता, बट ये इनकरेक्ट है। अच्छा फिर क्या होगा एफ इनवर्स भी लास्ट क्लास में भी समझाया था, आज फिर समझा रहा हूँ भाई, गड़बड़ नहीं करिए। यस, ये आपको हमेशा काम आएगा, बहुत दिनों तक काम आएगा। ये देखिए जरा क्या लिखा है मैंने, प्लीज लैंग्वेज देखो यार जरा, बच्चों वाली लैंग्वेज लिखी है। अरे बच्चे तो पढ़ रहे हैं, समझिए। खाली वही एलिमेंट्स कंसिडर कीजिए जिसका इमेज किसमें जा रहा है, बी में, ध्यान रखिएगा। यस, अब जरा प्रेजेंट पे आते हैं। हाँ जी मेरे बेटा, what is F inverse zero one, what is F inverse minus one one, what is F inverse two three. अगर ग्राफ नहीं भी बनाया मैंने, नहीं भी बनाया तो what is F inverse zero one, ऐसे एलिमेंट्स बता दीजिए जिसका इमेज जीरो वन जीरो वन के अंदर है ना, एफ इनवर्स बी की तरह हो गया। अभी देखो बहुत आराम से क्लियर हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट क्लियर होगा। बार बार ग्राफ बना बना के दिखाया जा रहा है आपको, प्लीज गड़बड़ नहीं कर देना। F inverse of zero one, तो बेटा सही सुना आपने, आप सब लोगों ने, जहाँ इनवर्स इमेज निकल रहा है, जिसका भी इनवर्स इमेज निकल रहा है वो तो वाई एक्सिस पे होगा, तो ये जीरो और ये वन, यस, इतने पोर्शन का, ये जीरो है, ये वन है, इतने पोर्शन का आपको इनवर्स इमेज निकालना है। तो क्या करना पड़ेगा, अब बैक आइए, पहले परछाई ले रहे थे, अब बैक गियर लगाइए। आप मेरी बात समझ गए बेटा, ये ऑब्वियसली वन है और ये ऑब्वियसली माइनस वन, क्लियर हो गया। तो इसका इनवर्स इमेज पूरा का पूरा इंटरवल आएगा माइनस वन से वन। भैया ऐसे ही चलना, आप सबको कह रहा हूँ ऐसे ही चलिएगा। हम्म, second point, give me one second. Inverse image में सेकंड पॉइंट मेरे बेटा, what should be F inverse of minus one one. ये इंटरेस्टिंग है, ये बहुत इंटरेस्टिंग है। दोबारा से ग्राफ बना रहे हैं, अच्छे से वीडियो पॉज कीजिए, बनाइए, जो करना है कीजिए, बट गड़बड़ नहीं, गड़बड़ मेरे से बर्दाश्त नहीं होगी भाई। आ जाओ, F inverse of minus one one, तो बेटा वन यहाँ है, माइनस वन यहाँ है, ये जो पोर्शन, सही सुना बेटा आपने, ये जो पोर्शन है ये, ये इसका इनवर्स इमेज निकालना है। अगर बच्चे में थोड़ी सी भी अकल है, जैसे कि आप लोगों में थोड़ी सी भी समझदारी है, तो देख सकते हैं कि ये जो पॉजिटिव साइड में जीरो वन वाला पोर्शन था उसका तो इनवर्स इमेज आ जाएगा, बट नेगेटिव साइड में जो माइनस वन जीरो वाला ये वाला जो पोर्शन रहेगा उसका तो कोई इनवर्स इमेज आएगा ही नहीं। तो रहने दो ना, क्या हो गया फिर, जो भी आ रहा है वो बनाइए, क्या इशू है, क्या परेशानी, पेट में दर्द हो रहा है, नहीं होना चाहिए, this is not good, everything should be clear. आ जाओ, अभी समझाया था, आ जाओ, ये भी सॉरी थोड़ा आगे पीछे हो गया।
हाँ जी, सिर्फ इतना ही आएगा, इंटरवल माइनस वन से वन ही आएगा, इ-, इधर वाले पोर्शन का कोई रोल नहीं है। Interval minus one one, definition should be very very clear. Sorry, हाँ ठीक है, this is fine, this is fine. F inverse of close interval minus one one is close interval minus one one. Definition आपको क्लियर होना चाहिए, क्या है कि बेटा एफ इनवर्स बी में वो एलिमेंट्स लीजिए जिसका इमेज बी में जा रहा है, तो F inverse minus one one में वो एलिमेंट्स लीजिए जिसका इमेज माइनस वन वन में जा रहा है। अब माइनस वन वन में तो क्या जाएगा, क्या दिख रहा है ना आप लोगों को? ओके, अब ये जरा लास्ट वाले पे आइए, F inverse of two three पे आते हैं। खूब अच्छे से पॉज करके नोट्स बना लीजिएगा, अच्छे से नोट्स बनाने, पॉज तो क्या होगा अच्छे से। F inverse of two three, आ जाओ। देखो बेटा ये टू है, ये थ्री है, इसका इनवर्स इमेज निकालना है। सही सुना आपने, इनवर्स इमेज निकालना है भाई को। बेटा इसका इनवर्स इमेज के लिए क्या बोला था, बैक गियर लगाना पड़ेगा, उल्टा चलना पड़ेगा। चलो उल्टा ग्राफ पे चलते हैं। तो बेटा ये माइनस रूट टू है, आप सबको दिख रहा है, ये प्लस रूट टू है। हाँ जी, अब थ्री के लिए आइए। एंड प्लीज नौ सीखियों की तरह बिहेव नहीं करेंगे, समझदार लोगों की तरह बिहेव कीजिए। एग्जाम आप ही को तो देना है, आपको ही तो क्लियर करना है सब कुछ। I hope this is very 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 clear to all of you. Time लगाओ अपने लिए, इन्वेस्ट करिए टाइम अपने ऊपर, तभी तो सीखोगे। ये वाला पोर्शन यूनाइटेड विद ये वाला पोर्शन, सही सुना आप लोगों ने, बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। आगे की क्लासेस में और, और, और आपको पढ़ने के लिए अच्छी अच्छी चीजें मिलेंगी। Yes, this is equal to आपके सामने है पहला interval minus root three minus root two, सही है ना, united with root two root three. भैया खूब अच्छे से नोट्स बना लीजिएगा। Real analysis, limit continuity, derivability, uniform continuity, जो भी आपका टॉपिक है, उसके बाद मीट्रिक स्पेसेस, उसके बाद टोपोलॉजी, इन सब चीज़ों में इनकी इतन, इतना ज़्यादा यूज़ है, इतना ज़्यादा यूज़ है कि पूछो मत। अब कई बच्चों ने तो देखा ही नहीं कभी, तो उनको पता भी नहीं लगेगा। जब दिखाया जाएगा आपको कि ये देखिए यहाँ यूज़ हो रहा है, ऐसे इमेज निकलता है, ऐसे इनवर्स इमेज निकलता है, then only you will realise. हाल फिलहाल पॉज करिए, ग्राफ्स वगैरह बनाइए, एवरीथिंग शुड बी क्लियर। तो इमेज के लिए परछाई या प्रोजेक्शन और इनवर्स इमेज के लिए बैक गियर, उल्टा आना है आपको ग्राफ के सहारे। चलिए, I hope this is clear, good. अब चलते हैं आगे।
आओ मेरे बेटा, f from real line to real line given by f x equal to sine x. अब मैं उतनी बार तो ग्राफ नहीं बनाऊँगा जितनी बार पहले बनाया था, मैं भी बना दें। ओके, आओ मेरे बेटा, सबसे पहले हाँ जी, image of interval zero pi, zero pi का इमेज, ये जीरो पाई है मेरे बेटा, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से लेकर के यहाँ तक का इमेज निकालना है मेरे बेटा। इसको ग्राफ पे लेके जाइए, इनके पॉइंट्स को, इन, इनके पॉइंट्स को जब आप ग्राफ पे लेके जाएँगे तो ये पूरा का पूरा आपका आ जाएगा प्रोजेक्शन। समझ रहे हैं, परछाई एक तरह से हो गई। मैं बता भी देता हूँ, आपका दिल का है तोड़ना। देखिए जीरो का तो दिख रहा है, पाई का भी आपको दिख रहा है। जब यहाँ पाई बाय टू लेंगे, यहाँ वाला पॉइंट लेंगे, कॉरस्पॉन्डिंग परछाई, ये कॉरस्पॉन्डिंग प्रोजेक्शन, वन थोड़ा ऊपर चला गया, हाँ, रुको, ठीक है ना, समझ गए आप लोग। हाँ जी, पाई बाय टू के लिए कॉरस्पॉन्डिंग, उसके बाद जो आगे वाली वैल्यूज हैं, समझ रहे हैं बेटा? देख लीजिए परछाई क्या आएगी, यही तो आएगी परछाई। क्लियर हो गया? प्रोजेक्शन क्या आएगा इसका? तो what is f of zero pi, interval zero pi, it is close interval zero one. ये यहाँ से लेकर के यहाँ तक सब कुछ आ रहा है। अच्छा जी, next, what is f inverse of zero one, likewise what is f of r, what is f inverse of minus one one. अब भाई बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है, इनवर्स के लिए, इनवर्स के पहले पहले इमेज के ऊपर काम करते हैं आप और हम, इमेज के ऊपर एफ ऑफ आर देखते हैं क्या आएगा। बेटा एफ ऑफ आर से पहले जरा ये बताइए ये कितना आएगा, लास्ट वाला f of zero two pi, इसी में देख लेते हैं। F of zero two pi, चाहो तो इधर भी बना सकते हो, जरूरत है नहीं वैसे हम इधर आने की। हाँ जी, ये साइन एक्स का ग्राफ है मेरे बेटा। अब आपको जीरो से टू पाई का इमेज निकालना है, सही सुना आपने, इमेज निकालना है। आइए, ये यहाँ से लेकर के यहाँ तक, पहले इस, ये जो भी आपको ब्लू में दिख रहा है इसको देखो ग्राफ के ऊपर क्या क्या पॉइंट्स आ रहे हैं इसके कॉरस्पॉन्डिंग। ये जो ब्लू में दिख रहा है इसके कॉरस्पॉन्डिंग ग्राफ के ऊपर क्या क्या पॉइंट्स आ रहे हैं मेरे बेटे। You know इधर से क्या आएगा, ये पूरा का पूरा जब आप प्रोजेक्शन ले लेंगे, इसको ग्राफ पे प्रोजेक्ट करेंगे, ग्राफ को इधर प्रोजेक्ट करेंगे तो बेटा ये जीरो वन यहाँ से आ जाएगा। अब इसका प्रोजेक्शन इधर और ये ग्राफ इधर, तो यानी कि ये पूरा का पूरा पोर्शन है। हाँ जी ऐसे ही चलना है, सही सुना बेटा आपने, खूब अच्छे से नोट्स वगैरह बनाइए, जो मुझे बताना था मैंने बता दिया। सीखने वाला लेने वाला बहुत कुछ ले सकता है, बहुत कुछ सीख सकता है। क्लियर हो गया? लास्ट वाला, अब बिल्कुल उसी तरीके से हम इमेज के ऊपर काम कर रहे हैं। एफ ऑफ आर देख लीजिए, एफ ऑफ आर के लिए थोड़ा डायग्राम मैं बड़ा बना देता हूँ। बेटा एक बात बताओ, देख तो लिया आप लोगों ने, इधर ही बात कर लेते हैं। जब इतने से पोर्शन का इमेज ही माइनस वन वन है और आपको पता है, आप सबको पता है साइन माइनस वन वन के बीच में लाई करता है, कुछ और तो आएगा नहीं। इससे बड़ा पोर्शन लेंगे और इधर भी आएँगे, सब जगह आएँगे, तो पूरा का पूरा ये माइनस वन वन ही आएगा हर बार। I hope this is clear to all of you. अगर दिल को तसल्ली मिल गई है तो ठीक है, नहीं मिली है तसल्ली तो मैं फिर दूसरा डायग्राम बनाऊं, मुझे पता कैसे लगेगा, वीडियो तो आप बाद में देखेंगे। ये देखिए, परेशान मत होइए, देखिए बस देखते रहिए, आपको परेशान करने की कोई चाहत नहीं है हमारी, आप ही परेशान हो जाएँगे तो हम कहाँ जाएँगे। हाँ जी, इतने पोर्शन का इमेज इतना, फिर इतने पोर्शन का इमेज नीचे वाला, पहले ऊपर वाला आया था इमेज, फिर नीचे वाला आया, फिर बाकी इतने पोर्शन का इमेज अगेन इतना, समझ गए? फिर आगे वाले पोर्शन का इमेज नीचे आएगा इतना। आई थिंक ये माइनस वन वन ही आ रहा है। I hope this method is very very clear to all of you. किसी को कोई भी डाउट है मैसेज बॉक्स में लिख सकता है, रिप्लाई पढ़ के रिप्लाई दिया जाता है, आपने नोटिस भी किया हो। चलिए आगे चलते हैं। तो ये इमेज और इनवर्स इमेज का खेल बड़ा निराला है, बहुत प्यारा है बेसिकली। अब भाई अब आते हैं इनवर्स इमेज पे। इनवर्स इमेज जीरो वन का कितना होगा, inverse image minus one one का कितना होगा। बेटा बहुत ध्यान से देखिएगा, गड़बड़ किया तो आप भी finish, finish, you are finished अगर गड़बड़ किया तो। ध्यान ध्यान, सामने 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 सामने, गड़बड़ नहीं। बेटा जानबूझ के ऐसा बनाया गया, समझ तो आप लोग जाएँगे ही।
हाँ जी, सबसे पहले क्या निकालना है आपको और हमको? F inverse of zero one निकालना है। देखो मेरे बेटा, ये जीरो हो गया, ये वन हो गया, इसका इनवर्स इमेज निकालना है। Please please be very very clear, inverse image of a set के लिए वन वन ऑन टू की जरूरत नहीं है। जिन लोगों का माथा ठनक रहा होगा, प्रिंसिपल वैल्यू है ना, वो प्रिंसिपल वैल्यू लेंथ या प्रिंसिपल वैल्यू इंटरवल जो भी आपने पढ़ा था उनकी जरूरत नहीं है। Inverse image of a set के लिए उन चीज़ों की जरूरत नहीं होती, बार बार यही बताया जा रहा है। देखो मेरे मेरे बेटा, इसका इनवर्स इमेज देखना है आपको, ये जीरो है वन है बेटा, इसका इनवर्स इमेज अगर यहाँ से देखेंगे, इसका बैक गियर लगाएँगे तो ये पूरा का पूरा पोर्शन आएगा जीरो से पाई, और इसी का इनवर्स इमेज यहाँ ये भी पूरा पोर्शन आएगा टू पाई से थ्री पाई। समझ गए आप लोग? ऐसे इधर आ जाइए, यहाँ भी तो होगा। क्लियर हो गया? You know what, मैं ग्राफ नहीं खराब कर सकता, फिर भी अलग से डायग्राम जरूर बना के बना के दिखाएँगे। इसका इनवर्स इमेज एक तो ये यूनाइटेड विद ये आगे भी आएगा, यूनाइटेड विद ये, this should be very very clear. कोई वन वन नहीं है, कोई ऑन टू नहीं है यहाँ पे, सही सुना आप लोगों ने, शेयर लॉजिक है बस, और लॉजिक ही जीतेगा। What is F inverse of zero one? Intervals दिखाई दे रहे हैं ना, पॉजिटिव साइड में और नेगेटिव साइड में सेम आएगा। देखो मेरे मेरे बेटा, zero pi united with two pi three pi united with जो आगे आएगा आपका फोर पाई से फाइव पाई, उधर तो हो गया, और मैं यहाँ दूसरे कलर में लिख रहा हूँ नेगेटिव साइड, नेगेटिव साइड, ठीक है ना। अपना जो भी वैल्यूज आएँगी लंबा से चार्ट बनाइए, ग्राफ बनाइए लंबा चौड़ा, उससे आपको पता लग जाएगा। But idea should be very very clear. इस तरह से अप्रोच करेंगे, आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल बढ़ेंगी और प्रॉब्लम को सॉल्व होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएँगे अगर ऐसे अप्रोच के साथ आगे बढ़ेंगे तो। चलिए, तो F inverse of close zero one हम सबने निकाल लिया। अब निकालेंगे F inverse of close minus one one. उसमें ज़्यादा कुछ है नहीं, ये ग्राफ में बना सकते हैं, लेकिन चलिए अलग से बना के दिखाते हैं आपको। आपको भी तो मज़ा आता है ना बच्चों की तरह पढ़ने में, सही सुना, बच्चों की तरह पढ़ने में तुम्हें भी तो मज़ा आता है। आ जाओ मेरे बेटा, इस बार थोड़ा सा छोटा और, हाँ जी, माइनस वन और ये वन। बेटा इसका इनवर्स इमेज निकालना है मुझे, इतने पोर्शन का मुझे इनवर्स इमेज निकालना है, इतने पोर्शन का। अब दिख तो रहा है बेटा, अगर जीरो वन था तो ये इसकी बैक गियर लगा के इसका प्री इमेज ये पूरा आ रहा था, इतने पोर्शन का प्री इमेज ये ये इधर ये पूरा आ रहा था, और I know you know सारा ही आ जाएगा आपका, पूरा ही आ जाएगा।
पहले अपर पोर्शन की वजह से इतना, फिर लोअर पोर्शन की वजह से इतना, फिर अपर पोर्शन की वजह से इतना, लोअर। समझ में आ गया? पूरा का पूरा रियल लाइन ही आ जाएगा मेरे बेटा, कुछ बचेगा ही नहीं। सही सुना आपने, और काफी लोगों ने तो कंक्लूड भी कर लिया होगा। तो this is whole of R. I hope this image and inverse image will bring new lessons to you and your life. Graphically चलेंगे, बहुत अच्छा रहेगा। क्लियर हो गया? वीडियो पॉज करके अच्छे से डायग्राम वगैरह बना सकते हैं, अपने आप से ऑब्जर्वे-, ऑब्जर्वेशंस लिख सकते हैं। इमेज के लिए प्रोजेक्शन देखना है, इनवर्स इमेज के लिए बैक गियर लगा के पहले ग्राफ पे आना है, फिर देखना है ग्राफ की कोरस्पॉन्डिंग जो बैक प्रोजेक्शन है, बैक परछाई है, वो क्या है। चलिए, मतलब जो एक्चुअल में आया था उसको बैक गियर के साथ चलना है, आपको लेना है। आ जाओ। हाँ जी, टेन इनवर्स एक्स, क्या बात है भाई, एग्जाम्पल ही नहीं खत्म हो रहे, क्या करें यार, आप भी दुखी हैं और हम भी दुखी हैं, दोनों दुखिया रहे एक साथ। टेन इनवर्स का ग्राफ कैसे बनता है भैया, नहीं पता। फिर क्वेश्चन कैसे करोगे, वो भी नहीं पता। तभी तो कह रहा हूँ दो दुखिया रहे आप और हम। यस, टेन इनवर्स जीरो जीरो होता है मेरे बेटा, tan inverse infinity pi by two होता है मेरे बेटा। इसी तरीके से tan inverse minus infinity minus pi by two होता है। सही सुना आप लोगों ने। तो इन तीन पॉइंट्स का यूज करके हम ग्राफ बना सकते हैं। और सुनिए, what is derivative of tan inverse x? आहा, डेरिवेटिव पूछते ही बच्चों की आँखों में चमक आ गई। तो बेटा वो सीकेंट स्क्वायर होता है, जो भी है, एंड because ये स्क्वायर है, हाँ सही सुना, because यहाँ स्क्वायर है, समझ में आ गया बेटा। तो जाहिर सी बात है फंक्शन स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग होगा। सुनाई दे रहा है क्या कह रहा हूँ? जिस फंक्शन का derivative strictly greater than zero है वो फंक्शन स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग होगा। और ये तीन पॉइंट्स आपको बता ही रहे हैं कि ग्राफ कैसे बनना चाहिए। यस, माइनस इन्फिनिटी पे माइनस पाई बाई टू है, जीरो पे जीरो है और इन्फिनिटी पे, बस इन तीनों को, इन तीनों तीन पॉइंट्स को आपको ज्वाइन करना है। अब ज्वाइन स्ट्रेट लाइन की तरह या मूर्खों की तरह मत करना। हाँ जी, जो भी काम करे समझदारों की तरह करे। यस, समझ रहे हैं? ये ग्राफ टेन, टेन इनवर्स का जो ग्राफ है, टेन इनवर्स का जो ग्राफ है मेरे बेटा, वो माइनस पाई बाई टू और पाई बाई टू के बीच में झूलता रहता है, जैसे कि अभी झूल रहे हैं। बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दे दी आप लोगों को। अब आइए आगे, तैयार हो जाओ सब। जीरो इन्फिनिटी का इमेज, रियल लाइन का image, F inverse of zero pi by two का image, inverse image and so on. पहले इमेज पे आते हैं, आइए। जीरो इन्फिनिटी यानी इतना पोर्शन का इमेज, क्या करना है बेटा, प्रोजेक्शन लेना है सीधा सीधा, इसको लेके जाओ ग्राफ के ऊपर, इधर प्रोजेक्ट कर दीजिए। समझ में आया? आना चाहिए समझ में। क्या, क्या इशू है, क्या प्रॉब्लम है?
पहले यहाँ के पॉइंट्स को ग्राफ पे लेके गए और फिर यहाँ प्रोजेक्शन ले लिया। तो क्या इंटरवल आएगा मेरे बेटा? यस, जीरो से पाई बाय टू ओपन, क्योंकि पाई बाय टू ओपन इसलिए क्योंकि पाई बाय टू टच नहीं होगा, इन्फिनिटी पे आ रहा है ना पाई बाय टू। चलिए ये तो क्लियर हो गया आपको। इसी तरीके से पूरी रियल लाइन का इमेज अगर निकालना होता तो अब थोड़ा सा अलग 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 कलर यूज कर लेते हैं बेटा। पूरी रियल लाइन का यानी ये वाला, हाँ जी सॉरी, ये वाला पोर्शन भी आपको लेना पड़ेगा, ये वाला। अब इसका इमेज तो समझ गए, क्लियर हो गया आपके सामने। ब्लू का इमेज और ऑरेंज का इमेज दिख रहा है आप सबको, और आप आराम से कोई भी बच्चा डिफरेंशिएट भी कर सकता है। Again pi by two negative side से, पाई बाय टू पॉजिटिव साइड से, किसी भी साइड से टच नहीं होगा क्योंकि वो इन्फिनिटीज पे आ रहा है। I hope this is clear. अब आते हैं इनवर्स इमेज पे, इसी ग्राफ में बनाएँगे इनवर्स इमेज, आ, बना लेते हैं, ज़्यादा फिर गड़बड़ ना, गड़बड़ ना हो जाए कहीं, अलग से बनाते हैं। आ जाओ बेटा, ये ग्राफ है टेन इनवर्स एक्स का। ये पॉइंट जिसको बस टच होते होते रह गया वो पाई बाय टू है, ये पॉइंट जिसको यहाँ से नेगेटिव साइड से टच होते होते रह गया वो माइनस पाई बाय टू। अच्छा जी, अब आपको क्या निकालना है आप सबको? Inverse image of interval zero pi by two, interval zero pi by two, ये यहाँ से लेकर ओके, ये, ये इसका इनवर्स इमेज निकालना है, ये जो दिख रहा है। हाँ जी, जीरो से पाई बाय टू का इनवर्स इमेज, इसको ग्राफ पे लेके आइए। जब इसको ग्राफ पे लेके आएँगे और रिवर्स प्रोजेक्ट करेंगे, बैक गियर लगाएँगे, तो आप नोटिस करेंगे ये पूरा पोर्शन आ रहा है। हाँ जी, ये पूरा पोर्शन आ रहा है, बट बिकॉज जीरो का इनवर्स इमेज नहीं चाहिए इनको, मतलब जीरो उसमें इंक्लूडेड नहीं है, तो जो आंसर आएगा आपका बेटा थोड़ा इंटेलिजेंटली आंसर लिखेगा। आंसर इज जीरो से इन्फिनिटी, जीरो इंक्लूडेड नहीं है वहाँ और इन्फिनिटी तो वैसे भी इंक्लूड नहीं हो सकता। I hope this is clear to all of you. तरीका समझ में आ गया। अब दूसरे पे आते हैं। हाँ जी, what is F inverse of minus pi by two pi by two? Yes, ये वाले पोर्शन का इनवर्स इमेज लेना, ये वाले पोर्शन का।
हाँ जी, ऊपर वाले का इनवर्स इमेज ऑरेंज ये आया था और नीचे वाले का इनवर्स इमेज, सही सुना आप लोगों ने, इसका इनवर्स इमेज बेटा इतना आएगा। तो पूरा का पूरा रियल लाइन तो आ गया और जीरो तो इसके बीच में है ही, तो you know what, thank you very much. ये ग्रा-, ये एग्जाम्पल्स बड़े इंटरेस्टिंग है भाई, अपनी ज़िंदगी बनाना चाहते हो तो ठीक से कर लीजिएगा, पूरा का पूरा रियल लाइन आएगा। I hope this is very very clear to all of you. ये रंग बिरंगा ग्राफ आपके लिए, so this should be absolutely clear. दस बार देखिए, दस बार नोट्स बनाइए, दस बार रिकॉल कीजिए, अलग अलग एग्जाम्पल्स के थ्रू काम कीजिए, आपका काम हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आ, I think आप सबको ग्राफिकली इमेज निकालना, इनवर्स इमेज निकालना इन तीन एग्जाम्पल्स के थ्रू बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब आगे देखो, हाँ जी, कॉम्पोजिशन ऑफ Functions बड़ा प्यारा टॉपिक है और इतना प्यारा टॉपिक है कि कोई भी बच्चा एग्जाम में कॉम्पोजिशन के क्वेश्चन निकाल ही नहीं पाता। आप जो पढ़ के जाते हैं एग्जाम के क्वेश्चन उससे दस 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 मतलब टेन पावर थ्री कदम आगे के आते हैं। सच है ये भाई, सच है। कोई बात नहीं, हम बेसिक से ही शुरू करेंगे और you know basic to advance जब क्लासेस का नाम है ही। आ जाओ मेरे बेटा, कॉम्पोजिशन के लिए क्या करना पड़ेगा आप सबको? यस, देखो ये एक्स फंक एक्स सेट है, ये वाई सेट है, ये जेड सेट है, इनके बीच में फंक्शन लीजिए एफ और इनके बीच में फंक्शन लीजिए जी। जरा साथ रहिएगा। अगर मैंने और आपने भी यहाँ एक्स लिया मेरे बेटा तो यहाँ एफ एक्स हो जाएगा और इसके कॉरस्पॉन्डिंग यहाँ क्या बनेगा, जी ऑफ एफ एक्स। तो जो सबसे पहली चीज़ आप लोगों को नोटिस करनी है, जो सबसे पहली चीज़ आप लोगों को नोटिस करनी है वो ये, ये जो फंक्शन एक फंक्शन है जो एक्स से जेड काम कर रहा है, इसको कहना चाहिए जी ऑफ एफ, पहली चीज़। दूसरा बेटा, हम जी ऑफ एफ एक्स लिख ही नहीं पाते, सुनते रहिए क्या कह रहा हूँ। आप और हम, आप और हम जी ऑफ एफ एक्स लिख ही नहीं पाते अगर, अगर, अगर एफ एक्स जी के डोमेन में नहीं होता, अगर एफ एक्स जी के डोमेन में ना होता तो, ना होता तो ये नहीं लिख पाते ना भाई। यहाँ जी ऑफ समथिंग के लिए वो समथिंग है जो जी के डोमेन में होना चाहिए। अच्छा यहाँ नोटिस कीजिए बेटा, अगर जी ऑफ एफ एक्स मतलब अगर एफ एक्स जी के डोमेन में है तो किसका डोमेन, किसका रेंज, किसके डोमेन में, किसके रेंज में कंटेन होना चाहिए, that should be clear. Let me repeat something, मैं बता रहा हूँ आप लोगों को कि अगर आपको जी ऑफ समथिंग लिखना है तो वो जो समथिंग आएगा मतलब जो अंदर वाली क्वांटिटी आएगी वो डोमेन ऑफ जी में होना चाहिए। अच्छा, किसी भी एफ के लिए F x, F Y, F Z, F P, F Q क्या उसके रेंज के पार्ट्स होते हैं ना? यस, यहाँ से पता लग गया बेटा। इसको करने के लिए बच्चों वाली चीज एकदम, जब तक रेंज एफ का डोमेन जी में कंटेन नहीं होगा तब तक आप ये नहीं लिख सकते। समझ में आ गया? वीडियो पॉज करके अच्छे से लर्निंग, लर्निंग कर लीजिएगा।
मैं आगे जा रहा हूँ, यहाँ लिखा हुआ है सब कुछ, यहाँ कुछ दिखाना है आप लोगों को, डोंट वरी। देखो मेरे बेटा, if f from x to y and g from y to z, then there exists a composition map. ये x है मेरे बेटा, ये y है मेरे बेटा, ये z है मेरे बेटा। This is f, this is g। इधर अगर x है तो इधर fx हो जाएगा मेरे बेटा, और इधर g of fx हो जाएगा। जिनके पास थोड़ी सी भी बुद्धि है, जैसे कि आप लोग, वो देख पा रहे हैं कि ऐसा लिखने के लिए fx should be in domain of g, यानी, यानी, यानी ये कंडीशन हाईलाइट कर लो। जब तक f का रेंज g के डोमेन में कंटेन नहीं होगा तब तक आप g O f नहीं लिख सकते। ये देखिए जरा बेसिक ऑब्जर्वेशन है, पहले ही ऑब्जर्वेशन है। G O F is defined only when, बेटा अच्छे से हाईलाइट कर लीजिएगा, याद करना रट्टा लगाना अपनी जगह है, लॉजिक समझना अपनी जगह है, ग्राफिकली आपको लॉजिक समझा दिया गया है। जब जब range of f domain of g में कंटेंट होगा तो जी ओ एफ डिफाइंड है, जी ओ एफ उल्टा उल्टा। अच्छा मान लीजिए ऐसा होता तो रेंज ऑफ एफ एच कंटेंट होता डोमेन ऑफ एफ में, उल्टा चलो ना, उल्टा चलो, यानी एफ ओ एच डिफाइंड होता। That should be clear. Pause करिए, बनाइए जो बनाना है, आगे सुनिए। Yes, in general F O G G O F बराबर नहीं होते, ठीक है, पता है आप लोगों को। और लास्टली अगर F O G G O F बराबर है आइडेंटिटी फंक्शन के तो क्या होगा, यहाँ क्वेश्चन मार्क है। तो पहले इसका एग्जांपल देखो, F O G G O F बराबर नहीं होते, फिर थर्ड पॉइंट डिस्कस करेंगे एंड देन बाकी रिजल्ट। हाँ जी, बच्चों वाला example, f from R to R दिया हुआ है, f x is equal to two x minus three, g from R to R दिया है, g x equal to x square plus one. अब आपको F O G G O F निकालना है। सर कहाँ लिखा है? अरे मैं कह रहा हूँ ना यार, मेरी बात मान लो, G O F F O G निकालना है। हाँ जी जल्दी से आ जाइए। What is F O G applied to x, अभी तो बताया था, that is same as F applied to g x. तो एफ में ही जहां जहां एक्स आ रहा है वहां वहां जी एक्स लिख दो। तो it is two times g x minus three which is equal to two times g x का मतलब x square plus one minus three which is same as two x square plus two, okay minus one. ठीक है बेटा, एक तो ये आ गया। अब आते हैं जी ओ एफ पे। जी में जहां जहां एक्स आ रहा है वहां वहां एफ एक्स लिख दो।
Four x square plus nine minus twelve x plus one. So it is four x square minus twelve x plus ten. इतना बेसिक एग्जाम्पल एग्जाम में आ जाए तो भैया प्रसाद चढ़ाइए, लड्डू पेड़े बांटिए, ये तो आपको समझाने के लिए। हाँ जी बेटा, इन जनरल क्या बोला था, F O G G O F बराबर नहीं होते, जो कि प्रैक्टिकली आपको दिखाई भी दे रहा है। अब एक चीज़ जो रह गई आपको बताने की, सही सुना बेटा आपने, एक चीज़ जो रह गई जो बताना ही, बताना ही पड़ेगा आज नहीं तो कल। ओके बेटा ये, हाँ जी बहुत ध्यान से देखिएगा कि क्या बता रहा हूँ मैं। यस, कुछ देर पहले की बात है, ज़्यादा देर नहीं हुई। ये क्या लिखा हुआ है ज़रा पढ़िए। जी ओ एफ या एफ ओ जी कब डिफाइंड होगा, जब एक का रेंज दूसरे के डोमेन में कंटेंट होगा। ज़रा प्रैक्टिकली इस एग्जांपल पे आते हैं। देखो मेरे बेटा, एफ का रेंज जो भी होगा वो आर का पार्ट होगा, क्या वही आर जी का डोमेन भी? यस, तो मैं लिख देता हूँ एंड वाइस वर्सा। यहाँ देखिए, since range of F is contain in domain of G, ज़्यादा मोटा होगा, पतला कर लेते हैं, मोटा पतला तो सब हमारे हाथ में है। हाँ जी, range of F is contain in domain of G, this implies G O F is defined. मैं टिक मार्क कर रहा हूँ, आप लिख लीजिएगा जी ओ एफ इज डिफाइंड। और दूसरा, दूसरा ऐसी उल्टा भी है, range of G is contain in domain of F, कोई इशू ही नहीं है, this implies F O G is defined. बेटा टिक मार्क का मतलब है डिफाइंड। अच्छे से नोट्स बना लीजिएगा भैया, कुछ करना है लाइफ में तो ठीक से पढ़ना शुरू कीजिए। नेक्स्ट, ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, बट उसको पढ़ने के लिए आपको दो तीन चीज़ें क्लियर होनी चाहिए पहले। वो दो तीन चीज़ें क्या हैं ज़रा साथ आओ। हाँ जी, रियल लाइन की बात करें अगर आप और हम रियल लाइन की, बेटा एक बहुत खूबसूरत ग्राफ है y is equal to x। वो क्या करता है, वन का इमेज वन, टू का इमेज टू, एक्स का इमेज एक्स, ए का इमेज ए, मतलब अपनी फोटो दिखा रहे हैं एक तरह से, अपनी identity. Yes, this function is called identity function. सही सुना मेरे बेटा, आइडेंटिटी फंक्शन। ये या तो y is equal to x से डिनोट कर लीजिए या अभी राइट now I x से डिनोट करेंगे। So whenever I x equal to x, आगे के पेपर्स के लिए मॉडर्न मैथमेटिक्स में ये नोटेशन है, whenever I x is equal to x for all x, तो इसको आइडेंटिटी फंक्शन बोला जाता है। ना, वन का इमेज वन है, यहाँ I one one है, आई टू टू है, I three three है, this is identity function. अच्छा, what is the significance of this identity function?
ये तो आपको रियल लाइन दिखाया गया बेटा, रियल लाइन। अब यही चीज आर स्क्वायर में भी हो सकती है, आर क्यूब में भी हो सकती है, हाँ जी कहीं भी, भी कहीं पे भी हो सकता है। अभी रुको रुको रुको, जो भी चेंज नहीं करता है, मतलब x को x पे लेके जा रहा है, y को, जो भी पॉइंट गिवन है उस पॉइंट को सेम पॉइंट पे लेके जा रहा है अगर फंक्शन हर सारे पॉइंट्स के लिए, तो उसको आइडेंटिटी फंक्शन बोला जाता है। अच्छा जरा ट्वेल्थ क्लास रिकॉल कीजिए, ट्वेल्थ क्लास सुनते ही आंखों में चमक आ गई। यस, ट्वेल्थ क्लास रिकॉल करके बताइए बेटा, अगर ए मैट्रिक्स है, बी मैट्रिक्स है, स्क्वायर मैट्रिक्स, मान लीजिए three cross three square matrix है दोनों, और मैंने आपके सामने लिख दिया A B equal to B A equal to identity. शायद आगे मुझे कुछ कहने की जरूरत भी नहीं है, आंखों में चमक तो आई गई है, दिख रहा है कैमरे में, हाँ हाँ दिख रहा है भाई, दिख रहा है। तो यहाँ से क्या पता लगता है A and B are inverses. चलो कूदो, खुशी मनाओ, ये तो वापस वही वाला, वही वाला कंसेप्ट आ गया जो ट्वेल्थ क्लास में पढ़ पढ़ के जो यहाँ तक आए हैं। तो A and B are invertible और वो एक दूसरे के इनवर्स है। यहाँ याद रखिए आइडेंटिटी ऑफ मैट्रिसेस था, यानी आइडेंटिटी ऑफ कोरस्पॉन्डिंग सेट। जब नंबर्स में आएंगे तो आइडेंटिटी मतलब वन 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 कह सकते हैं हम, जब फंक्शंस में आएंगे तो आइडेंटिटी फंक्शन अलग होगा, जब मैट्रिसेस में काम कर रहे हैं तो आइडेंटिटी फंक्शन अलग है। समझ में आ गया? Identity of the corresponding set सभी बच्चों के लिए। हायर मैथमेटिक्स में identity of the corresponding set, functions का आइडेंटिटी अलग है, मैट्रिसेस का आइडेंटिटी अलग है, सब समझ गए आप लोग। आइए प्रेजेंट में आते हैं। If F O G equal to G O F, N is equal to I, I, then what will happen? वही जो ट्वेल्थ क्लास में होना था यहाँ पे भी कर दो ना यार। पिछले मैं लास्ट क्लास दो तीन क्लासेस से समझा रहा हूँ, थोड़ा रिलेट करके पढ़ेंगे तो मजा आ जाएगा, नया इंटरेस्ट जग जाएगा। जैसे नेवर बिफोर एक्सपीरियंस होगा ना, वैसे ही आप घुस जाएंगे सब्जेक्ट में। Mathematics was your first choice. जब तक ट्वेल्थ क्लास का मैथमेटिक्स में आपने झंडे गाड़ दिए थे तब तक मैथमेटिक्स आपके लिए पहला चॉइस था। कॉलेज में आते ही ऐसी ऐसी चीजें सामने आई कि सब धराशायी हो गए, सारा इंटरेस्ट खत्म। समझ रहे हैं ना, please don't get it wrong, लेकिन सच है। अरे बेटा, जिस तरह से सब्जेक्ट को अप्रोच करना चाहिए वैसा अप्रोच ही तुमने कभी नहीं लिया, तो क्यों सब्जेक्ट को बुरा भला कह रहे हो भाई? सब्जेक्ट की थोड़ी ना गलती है। तो ठीक तरह का गाइड तो चुनिए, चुनिए तो सही। आपको अपनी लाइफ के लिए फैसला लेना है। लीजिए देखिए, if F O G G O F identity है, then क्या होगा मेरे बेटा? F and G are inverses. आप ऐसे भी कह सकते हैं F is equal to G inverse and G is equal to F inverse. ठीक है भाई, क्लियर है? अच्छा, इस पे बेस्ड एक एग्जांपल देते हैं पहले, उसके बाद बात करेंगे।
जरा पहला पॉइंट क्लियर हो गया आप लोगों को, सेकंड पॉइंट भी क्लियर हो गया, दोनों चीज़ें समझ में आ गई। थर्ड पॉइंट पे आइए, if F O G and G O F is I identity function then what will happen, जो मैंने बताया अभी आप लोगों को कि बेटा ये एक दूसरे के क्या होंगे, इनवर्स होंगे, इनवर्स। Let me write, ठीक है, नोट्स वगैरह बना लीजिए। अब ये एग्जांपल देखिए, yes, let f from r minus 2 to r minus 1 given by fx equal to x over x minus 2। Domain codomain और फंक्शन बड़ा भयानक है, इतना अच्छा नहीं है। ऐसे दूसरे पे आइए, R minus one से r minus two given by this x, तो डरावना है। अब वो पूछ रहा है एफ जी इनवर्स है या नहीं, क्या करोगे बेटा अगर मैट्रिसेस में मैं पूछूँ capital A capital B inverses है या नहीं, कैसे निकालते थे, A B B A multiply करके देख लीजिए, आइडेंटिटी आएगा तो काम हो जाएगा। Same here, same here, F O G G O F multiply नहीं करना है, कॉम्पोजिशन लेना है। अगर एफ ओ जी आइडेंटिटी आ रहा है और जी ओ एफ आइडेंटिटी आ रहा है, काम खत्म, काम खत्म। आ जाओ, कंसिडर पहला, consider F O G applied to x, well this is same as f applied to g x. जहां जहां एक्स आ रहे हैं वहां वहां जी एक्स रख दो, उधर वाली चीज बाद में करेंगे, पहले इधर आ जाइए। It is given by g x divided by g x minus two. हाँ जी, अब जी एक्स का वैल्यू लिखा जाएगा, कहाँ भाग रहे हो बेटा, भागने का टाइम नहीं है। जी एक्स का वैल्यू ये रहा, डिवाइडेड बाय, हाँ जी, yes, two x x minus one multiplied with LCM वगैरह ले लीजिएगा, आप तो चैंपियन हैं ही। Two x minus two x plus two, बहुत बढ़िया। अब देखो भाई तरीके से कैंसिल करेंगे, टू एक्स से टू एक्स तो कैंसिल हो ही गया मेरे बेटा, एक्स माइनस वन से एक्स माइनस वन कैंसिल हो गया। एक चीज़ और जो नोटिस करने के लिए वो ये, इस टू से ये वाला टू कैंसिल हो जाएगा, तो we will end up with x only. Thank you very much, आप सबका बहुत बहुत thank you. So we end up with x only. क्या आप एक्स को आई एक्स लिख सकते हैं? हाँ डेफिनेटली। तो बेटा यहाँ से ये तो समझ में आ गया आपको कि एफ ओ जी आइडेंटिटी के बराबर है। अब ये आधी इंफॉर्मेशन हुई, कई बार होता है ना, कई बार होता है, मैट्रिसेस में बात कर रहे हैं, कैपिटल ए बी आइडेंटिटी आ गया और कैपिटल बी आइडेंटिटी नहीं आया। In general A B B A बराबर नहीं होते मैट्रिसेस में, ऐसे ही कॉम्पोजिशन में भी F O G G O F बराबर नहीं होते। तो ये आधा काम हुआ है, अभी पूरा होगा जी ओ एफ निकाल के, जी ओ एफ। हाँ आइए, G applied to f x, तो जी में ही जहां जहां एक्स आ रहा था वहां वहां एफ एक्स लिख दो। हाँ जी, वैल्यू लिखने का टाइम, एफ एक्स ये रहा आपका, तो it is two into x divided by x minus two, good. और यहाँ वही करिए जो पहले किया था, वही गुल खिलाइए, एलसीएम वगैरह ले लीजिए। Thank you very much. अब तरीके से कट करेंगे, कैंसिल करेंगे। देखो मेरे बेटा, सबसे पहले x minus two से x minus two cancel, x से x cancel, and पहले के जैसे, हाँ जी, this two will take care of this two, we will end up with x alone. जैसे पहले था बिल्कुल वैसे ही आ गया मेरे बेटे। क्या आप x को I x लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। And is it true for all x? Is it true for all x? बिल्कुल। यानी g O f at x equal to I at x, तो आप ये कंक्लूड कर सकते हैं कि बेटा जी ओ एफ आइडेंटिटी के बराबर है। अब with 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 small logic, ये जो लास्ट वाले दोनों ब्रैकेट्स हैं इनको कंबाइन करना है। हाँ जी, कंबाइनिंग this with this, क्या मिला मेरे बेटा? उसको उसके साथ कंबाइन करके क्या मिलेगा आपका? एफ ओ जी आइडेंटिटी के बराबर है, जी ओ एफ आइडेंटिटी के बराबर है, दोनों चीज़ें आपकी हो गई। तो यानी कि ये एक दूसरे के क्या हो गए मेरे बेटा? इनवर्स हो गए। I hope this is very very clear to all of you. तरीका समझ में आ गया? चलिए अब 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 हाँ जी, एक आगे बढ़ने से पहले एक लास्ट क्लास का बेहतरीन क्वेश्चन आपके लिए। Yes, example from the previous class, पहले मैं लिख देता हूँ, सेकंड्स में हो जाएगा। देखो बे-, मेरे बेटा, याद आ रहा होगा, जिन बच्चों ने क्लासेस की उनको याद आ रहा होगा।
देखो मेरे बेटा, ये वाला क्वेश्चन मैंने लास्ट क्लास में आपको दो तीन मेथड से करा दिए हैं। पहले एफ एक्स को एक्स लेके कर सकते हैं, फिर एफ एक्स को माइनस एक्स लेके कर सकते हैं, फिर प्रैक्टिकली प्रूव भी कर सकते हैं कि सच में वन वन ऑन टू है। आज नया मेथड आपके लिए। हाँ जी सही सुना आपने, आइए तो सही। अरे कहाँ भाग रहे हो यार, हमसे भाग के नहीं जा पाओगे आप, मत भागो। देखो ये नया मेथड। हाँ जी ये कॉम्पोजिशन हो रहा है, सही सुना मेरे बेटा, कॉम्पोजिशन हो रहा है। देखिए note, f of f x equal to x for all x, this implies f o f applied to x equal to, इसको लिख दो आइडेंटिटी। अब तो दिमाग में घुस गया तुम्हारे, तो बेटा यहाँ से क्या पता लगा आपको, F O F is identity. But अब इसको एक बार लिखिए, दो बार लिखिए, दस बार लिखिए, एफ ओ एफ तो एफ ओ एफ ही रहेगा। तो मेरे बेटा अभी अभी आप लोगों ने नोटिस किया है, अगर G O F F O G identity के बराबर है तो ये एक दूसरे के क्या हो जाते हैं, इनवर्स। तो ऐसे ही यहाँ अगर F O F F O F identity के बराबर है तो ये एक दूसरे के क्या हो गए, thank you very much, thank you very much. क्यों बेटा आगे चेहरे पे मुस्कुराहट, ये ऐसे भी हो सकता है। क्लियर हो गया, सेल्फ इनवर्स एलिमेंट है, सही सुना, सेल्फ इनवर्स एलिमेंट है और इन्वर्टेबल तो खैर हो गई होगा। अब, अब सुनिए जरा ध्यान से, एवरीवन, हर बच्चा सुने बेटा, जितना भी आप लोगों ने पढ़ा हुआ है, जितना भी आप लोग इनवर्स में जो बस सबसेट नहीं, इन जनरल फंक्शन का इनवर्स अगर एग्जिस्ट कराना है आपको, फंक्शन का इनवर्स एग्जिस्ट कर रहा है, तो क्या ये इन्वर्टेबल अपने आप में ये नहीं बता रहा है कि F is one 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 two? Obviously. अब बोलो, अब बोलो, आया मजा? ये ऐसे भी होता है, हर हाल में ए ऑप्शन ही करेक्ट है। अब इतना हो गया कि आप अपने जूनियर्स को भी ये क्वेश्चन अच्छे से पढ़ा सकते हैं, अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हैं। तैयारी करिए ऐसी चीज़ों की, जब बड़े एग्जाम्स की तैयारी होती है बेटा, तो वहाँ जाके जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा, जब आप कैंपस में बैठे होंगे चार लोगों के साथ, चार फ्रेंड्स के साथ, तो आपके पास सब्सटेंस होना चाहिए बोलने के लिए, ठीक लॉजिक के साथ। अगर क्लैरिटी है आपके अंदर, आपके थॉट्स में, आपके कंसेप्ट्स में, तभी तो बोलोगे, नहीं तो मुंह छुपा के आ रहे हमने तो ऐसे किया था, हाँ। ये एटीट्यूड ठीक नहीं है बेटा, ठीक से करो ना। नेक्स्ट, नेक्स्ट, पॉज करके अच्छे से नोट्स वगैरह बना लीजिए, बड़ा अच्छे से काम हो जाएगा। हाँ जी, कॉम्पोजिशन पे बेस चार इंपॉर्टेंट रिजल्ट। अगर बच्चे ने इन चारों रिजल्ट्स को आत्मसात कर लिया तो बेटा ये बहुत कम चांस रह जाएंगे कि एग्जाम में आप क्वेश्चन ना निकाल पाए। मतलब 98% ऑफ द टाइम्स कॉम्पोजिशन का क्वेश्चन आपसे निकल जाएगा अगर ये रिजल्ट्स आपको आते हैं तो। ये रियल एनालिसिस के लिए भी कह रहा हूँ, लीनियर अलजेब्रा के लिए भी कह रहा हूँ, सही सुना आपने। ये दो सब्जेक्ट है जो बच्चे बहुत ज़्यादा पढ़ते हैं, सबसे ज़्यादा यही पढ़ते हैं। आइए ज़रा इन दोनों को करते हैं। यस, कॉम्पोजिशन और यहाँ भी कॉम्पोजिशन। मेरे बेटा ये चीज़, ये जो हमने अभी बताई थी आप लोगों को डायग्रामेटिकली, ये चीज़ अभी जो मैं चार रिजल्ट्स कराने जा रहा हूँ वहाँ ये चीज़ है, मतलब F function X to Y होगा और G function Y to Z होगा, वो मैंने चेंज नहीं करना है। समझ में आ गया? तो जो चार रिजल्ट्स हैं वो इनके लिए, इनके लिए। अच्छा जी, अब देखो, यस, पहला क्या होता है अगर कॉम्पोजिशन वन वन होता है तो, तो बेटा एफ वन वन हो जाएगा। कैसे होगा सर? देख लो कैसे होगा, साथ आइएगा। हाँ जी, जी ओ एफ वन वन दिया हुआ है और आपको एफ को वन वन निकालना है, वन वन प्रूव करना है। अगर आपको एफ को वन वन प्रूव करना है, ऐसे तो करते हैं, एफ ए को एफ बी के बराबर ले लो, अगर ए और बी बराबर आ गए तो वन वन हो जाएगा। बट अब इसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या आएगा, देखिए बेटा, in order to use this information, ये वाला जो है G O F is one one वाला, तो उसके लिए आपको जी ओ एफ चाहिए, तो दोनों तरफ जी लगा दीजिए, G of F A G of F B, that is G O F at A should be equal to G O F at B. But G O F तो वन वन है ना मेरे बेटा, वन वन तो लगाओ यहाँ, that is A is B. Thank you very much. हाँ जी, आपके सबके सामने रीजन वगैरह दे दिया मैंने। तो कॉम्पोजिशन के वन वन होने से किसको वन वन होना चाहिए आपके सामने बेटा, जो सेकंड वाला फंक्शन है, यस सही सुना आपने, जो सेकंड वाला फंक्शन है, अगर आपके पास कल को फाई और जाई इज वन वन आ गया मेरे बेटा, आप बोलेंगे जाई वन वन है, जाई फाई के लिए नहीं, दूसरे वाले फंक्शन के लिए। प्रूफ आपके सामने है, कोई हवाबाजी नहीं हो रही है, प्रूफ दे दिया आप। अब आओ जरा इधर। हाँ जी, कॉम्पोजिशन के वन वन होने से क्या होता है वो तो आप लोगों ने देख ही लिया। अब कॉम्पोजिशन के ऑन टू होने से क्या होगा वो भी देख लीजिए। एक्स वाई जेड, ये मेरे बेटा एफ है, ये मेरे बेटा जी है, और इन दोनों के बीच में जी ओ एफ है। इस बार जी ओ एफ ऑन टू दिया हुआ है और आपको जी को ऑन टू दिखाना है। जिन बच्चों को ऑन टू क्लियर नहीं है वो अपनी खैर मनाए, उनका तो बैंड बजने वाला है, तो बजेगा ही। आ जाओ, जी को ऑन टू दिखाना है आपको, जी को बेटा, जी को ऑन टू दिखाना है। जी फंक्शन कहाँ से कहाँ है, वाई टू जेड, तो यहाँ के एलिमेंट का यहाँ पे इमेज होना चाहिए। Okay, let me start with one.
ये शो करना है मेरे बेटे कि g from y to z onto है, यानी इसके एलिमेंट का प्रीइमेज यहाँ आना चाहिए, जी प्रीइमेज। एक, एक एलिमेंट ले लीजिए, डायग्राम आपके सामने है। Let z naught belongs to z be any element. अब देखो मेरे बेटा, हमें चाहिए ये, सही सुना आप लोगों ने, हमें चाहिए इसका प्रीइमेज इसमें आ जाए किसी तरह। यहाँ मैं क्वेश्चन मार्क लगा रहा हूँ। अब उसमें आएगा कैसे? अरे उसमें छोड़ो, मतलब उसमें छोड़ के इसमें आइए, जी ओ एफ तो ऑन टू है। अगर जी ओ एफ ये वाला, ये जो नीचे दिख रहा है ये वाला फंक्शन ऑन टू है, तो इस जेड नॉट का प्रीइमेज यहाँ आए ना आए, इस जेड नॉट का प्रीइमेज यहाँ तो उठ के आ ही जाएगा। Thank you very much, अच्छे से नोट्स बना लीजिएगा। ऑन टू है भाई जी ओ एफ, आ जाओ। पिक्चर आप सबके सामने है, उसको एक्सप्रेशन दिया जा रहा है पिक्चर को। इससे सरल भाषा में, इससे आसान लैंग्वेज में नहीं लिखा जा सकता जैसे लिखा है मैंने। Z naught has a pre image in capital X, किसके रिस्पेक्ट में बेटा? जी ओ एफ, क्योंकि जी ओ एफ ऑन टू था आपका। लीजिए, what do you mean by this? Again diagram आपको कह रहा है z naught का G O F pre image, that is z naught can be written as G O F applied to something, और ये समथिंग कहाँ से आ रहा है? ऑन टू एक्स से। हाँ जी, क्या इसी को, क्या इसी को आप ऐसे भी लिख सकते हो? हाँ जी सर लिख सकते हैं। जब इतना लिख दिया तो फिर इसमें देर कैसी है? हाँ जी सर लिख सकते हैं। लीजिए काम हो गया आपका। क्या काम हो गया? मैं ज़रा कलर कर दूं इसमें फिर से। देखो मेरे बेटा, कबाड़ा नहीं करना है क्वेश्चन का, please, it hurts a lot अगर बच्चा कबाड़ा कर देता है क्वेश्चन का तो। हाँ जी प्लीज़ नोटिस करिए, जेड नॉट किसके बराबर आया मेरे बेटा? जी ऑफ वाई नॉट के। ये जो, हाँ जी हाँ जी, ये जो वाइट में आप सर्च कर रहे थे, Z naught G of Y naught के बराबर आ गया। क्लियर हो गया? तो वो तो गया ऑन। और क्या चाहिए? What more you want? I hope this is very very clear to all of you, और ये सेशन आपके लिए बहुत फ्रूटफुल रहा। अब रुको, देखो भाई ये वाला क्वेश्चन में टाइम लग जाएगा, इसमें भी टाइम लग जाएगा, ये मैं आपको नेक्स्ट क्लास में करा दूंगा। मतलब एक तरह से आपके लिए होमवर्क है, सही सुना आपने, होमवर्क है आपके लिए। ये होगा पक्का, क्योंकि कॉम्पोजिशन का फिर नहीं तो कंप्लीट नहीं हो पाएगा। हाँ जी, G O F is one one से आपने अभी भी पढ़ा था, एफ वन वन आता है, तो G O F is one one से जी वन वन कब आएगा? ये रहा कंडीशन। इसी तरीके से बिल्कुल वैसे ही G F is onto से आपने पढ़ा था जी ऑन टू आता है, तो G F is onto से एफ ऑन टू कब आएगा, ये रहा कंडीशन। अपना ट्राई करिए, सब कुछ आपका आराम से हो जाएगा। और ये वाला क्वेश्चन तो आपने देख ही लिया। अच्छा जी, नाउ देखो मेरे बेटा, I hope आज की क्लास आपके लिए बहुत बढ़िया रही। पहले हमने ग्राफिकली समझा इमेज कैसे निकाला जाता है, इनवर्स इमेज कैसे निकाला जाता है। अगर इस अप्रोच के साथ आप पढ़ेंगे तो आप सब्जेक्ट से जितना दूरी बना के चलते हैं वो कम होती जाएगी, आपका इंटरेस्ट, नया इंटरेस्ट, नया फ्लावर आपके अंदर फ्लरिश होगा। सही कह रहा हूँ, नई मुस्कुराहट आएगी चेहरे पे। इसको फॉलो कीजिए ऐसे। आज थर्ड क्लास था, पहले इमेज, इनवर्स इमेज सीख लिया आपने, सेकेंडली कॉम्पोजिशन सीख लिया। नेक्स्ट क्लासेस में इनसे बढ़ के इन्हीं की एप्लीकेशंस आपके सामने आएंगी। Thank you, thank you very much, thank you.